Madhya Pradesh के राजगढ़ जिले में 19 जनवरी को नागरिकता संशोधन कानून सीएए के समर्थन में भाजपा कार्यकर्ताओं द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली जा रही थी। इस दौरान कार्यकर्ताओं व प्रशासन में टकराव की स्थिति बन गई। जिले में धारा 144 प्रभावी होने के चलते राजगढ़ कलेक्टर निधि निवेदिता ने भाजपा कार्यकर्ताओं को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो रैली निकालने की जिद पर अड़े रहे। इस दौरान कलेक्टर और कार्यकर्ताओं में जमकर बहस हुई। बहस के बीच कलेक्टर व डिप्टी कलेक्टर के साथ प्रदर्शनकारियों ने अभद्रता व कपड़े पकड़ने की कोशिश की तो लेडी अफसरों ने थप्पड़ जड़ दिए। इस घटना के बाद विवाद बढ़ गया और पुलिस को स्थिति संभालने के लिए बल प्रयोग करना पड़ा। इसमें कुछ कार्यकर्ता घायल हो गए। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस हंगामे के बीच कुछ लोगों ने महिला अधिकारियों से अभद्रता और उनके कपड़े पकड़ने की कोशिश की। इससे महिला अधिकारी भड़क गई और हरकत करने वालों को थप्पड़ जड़ दिए। इस दौरान डिप्टी कलेक्टर PriyaVerma ने भी भीड़ को नियंत्रित करने की कोशिश की तो कुछ प्रदर्शनकारियों ने उन्हें घेर लिया और बाल खींचने की कोशिश की। डिप्टी कलेक्टर ने ताबड़तोड़ थप्पड़ बरसा दिए। इस हंगामे के बीच पुलिस ने 8 से 10 भाजपा कार्यकर्ताओं को हिरासत में ले लिया है। कई नामजद आरोपी फरार हैं। घटनास्थल के video फुटेज देखे जा रहे हैं। कलेक्टर निधि निवेदिता का कहना है कि धारा 144 प्रभावी होने के बाद कानून से खिलवाड़ करने वालों पर कार्रवाई की जाएगी। भीड़ को भड़काने के मामले में भाजपा के एक पूर्व विधायक पर भी कार्रवाई की जा रही है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.